मंत्री पद से इस्तीफा दें। तो साफ तौर पर यह संकेत जरूर है कि दिल्ली की सरकार को जेल से ही चलाने का प्लान इस वक्त आम आदमी पार्टी का है। और पिछले दिनों संजय सिंह ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट से जिस तरीके के आदेश जेल
द्वारा यही बात कही जा रही है कि जिस तरह से उनके नेताओं पर शिकंजा कसा गया, वो कहीं से भी ऐसा नहीं था कि उसके खिलाफ सबूत थे या
नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। लंबे अरसे से दिल्ली शराब नीति घोटाले में arvind kejriwal पर सीबीआई का शिकंजा कसा जा रहा है और ऐसे में देखा जा रहा है जिस तरह से विधानसभा चुनाव नजदीक आता जा रहा है, आम आदमी पार्टी की दिल्ली के अंदर मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। हाल ही में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने राष्ट्रपति से गुहार लगाई है कि arvind kejriwal का इस्तीफा लिया जाए, क्योंकि लंबे अरसे से मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए arvind kejriwal जेल की सलाखों के पीछे से सरकार चलाते हुए नजर आ रहे हैं और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं ने इस पर आपत्ति जताई है और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से इसकी गुहार लगाई है कि उनका इस्तीफा जल्द से जल्द दिलवाया जाए। विधानसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में भारतीय जनता पार्टियों का इस तरह से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से गुहार लगाना आगे बहुत बड़े फेरबदल दिल्ली की राजनीति में करता हुआ नजर आएगा। इस पर तमाम यहाँ पर न्यूज रूम के सहयोगियों से जानेंगे कि आगे दिल्ली की विधानसभा चुनाव में क्या कुछ बदलाव होते हुए नजर आ सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी के इस फैसले पर क्या राष्ट्रपति संज्ञान लेकर कोई बड़ा फैसला लेती हुई नजर आएंगी। सबसे पहला सवाल यहाँ पर न्यूज रूम में अमन सर से लेना चाहेंगे। अमन सर, किस तरीके से स्थिति को देखते हैं, जिस तरीके से यहाँ पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से आम आदमी पार्टी को लेकर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी उनके खिलाफ उतरती हुई नजर आई और arvind kejriwal के इस्तीफे की मांग करती हुई नजर आई, क्या वाकई arvind kejriwal अब इस्तीफा देते हुए नजर आएंगे जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी प्रेशर बना रही है?
देखिए बिल्कुल, और BJP की जो नेता हैं खासकर उनकी आदत रहती है किसी भी राज्य में अगर जहां उनकी सरकार नहीं है, अगर कोई भी घटना होती है, किसी भी तरह की कोई कह सकते हैं कि उथल-पुथल मचती है, वो तुरंत राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की मांग करते हैं। आपने देखा वेस्ट बंगाल में भी ऐसे ही कुछ होता हुआ नजर आया, इसी तरह दिल्ली में भी वो बात करते हैं। लेकिन बिहार में जहाँ पर आप देखिए कि लगातार हत्याएं हो रही हैं, लगातार नेताओं को कह सकते हैं कि मर्डर किया जा रहा है, कत्ल किया जा रहा है, लेकिन वहाँ पर BJP का कोई भी नेता बोलने को तैयार नहीं। आज भी देखिए एक और आ, कह सकते हैं कि नेता की हत्या कर दी गई। तो ऐसे तमाम मसले जहां पर BJP के नेता खामोश रहते हैं, लेकिन जहां पर उनकी सरकार नहीं है, अगर वहां पर कोई भी घटना घटती है तो एकदम से BJP के नेता जो है वो एक्टिव हो जाते हैं। इसी संदर्भ में देखा जा रहा है क्योंकि दिल्ली के जो मुख्यमंत्री arvind kejriwal काफ़ी लंबे वक्त से जेल के अंदर बंद हैं और इसी बिना पर कहीं ना कहीं जो एक सरकार चलाने के चलाने के लिए सुचारू तरीका होना चाहिए वो कहीं ना कहीं इसका अवरोध हो रहा है। इसी को मद्देनजर रखते हुए BJP के जो विधायक हैं वो ये बात कहते हुए नजर आ रहे हैं कि भाई दिल्ली में इस तरह से कैसे चल पाएगा जहाँ पर जो, जो जिस राज्य के मुख्यमंत्री जेल के अंदर हों, तो ऐसे सरकार चलाने का कोई फायदा नहीं है। इससे बेहतर तो है कि यहाँ पर राष्ट्रपति का शासन लगा दिया जाए या फिर सरकार को ही एक तरीके से बर्खास्त कर दिया जाए, क्योंकि दिल्ली का भला ये सरकार नहीं कर पा रही है। लेकिन देखिए ये आ, कह सकते हैं अभी से एक माहौल बनाने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि BJP लगातार पच्चीस तीस साल से दिल्ली की सत्ता से कहीं ना कहीं दूर है। इसी मद्देनज़र BJP के तमाम नेता इस तरह का प्रयास करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। किसी भी सूरत में इस बार हमें दिल्ली की सत्ता चाहिए। आप देखिए तमाम जो बड़े नेता हैं, खासकर इसमें रमेश बिधूड़ी का भी नाम आता है और भी तमाम बड़े नेताओं का नाम निकल कर सामने आता है, जो पूरे का पूरा ज़मीन पर माहौल बना रहे हैं ताकि लोगों का जो रुझान है वो BJP की तरफ एक बार फिर से आ सके, क्योंकि BJP दिल्ली की सत्ता से बहुत दूर है। इसीलिए यहाँ पर एक तरीके से लोगों को ये बताया जा रहा है कि भाई जो मुख्यमंत्री जेल में है और जिस तरह सरकार चलनी चाहिए वैसे नहीं चल पा रही है, तो फिर सरकार को सत्ता में बने रहने का कोई हक नहीं है।
जी।
और यहाँ पर एक तरीके दबाव बनाने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं जो कह सकते हैं दिल्ली की जनता है उनको अपने पक्ष में लाने का प्रयास किया जा रहा है ताकि BJP जो सत्ता से दूर है वो कहीं ना कहीं सत्ता पर काबिज होती हुई दिखाई पड़े आने वाले दिनों में।
जी सर, लेकिन देखा जाए तो दिल्ली के अंदर जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं पर शिकंजा कसती हुई ईडी सीबीआई नजर आई और ऐसे में अभिषेक मनु सिंघवी की भूमिका काफी अहम रही है। तमाम नेताओं को यहाँ पर, चाहे संजय सिंह हो या फिर मनीष सिसोदिया हो, तमाम यहाँ पर बड़े नेताओं को यहाँ पर रिहाई दिलवाने में, जमानत दिलवाने में कामयाबी उन्होंने हासिल की। तो क्या अगली सुनवाई पे arvind kejriwal की भी जमानत होती हुई नजर आ सकती है?
देखिए, जाहिर बात है कि इसको लेकर लगातार लंबे वक्त से आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं के द्वारा यही बात कही जा रही है कि जिस तरह से उनके नेताओं पर शिकंजा कसा गया वो कहीं से भी ऐसा नहीं था कि उसके खिलाफ सबूत थे या कोई ऐसी चीज़ें थी जिसको कोर्ट में साबित किया जा सके। आपने देखा पहले संजय सिंह बाहर आते हैं, मनीष सिसोदिया जेल से बाहर निकल जाते हैं, कि कविता बाहर आ जाती है और arvind kejriwal को लेकर ऐसा माहौल बन रहा है कि बहुत जल्दी वो सलाखों के पीछे से बाहर आने वाले हैं। अगर यहाँ पर arvind kejriwal जेल से बाहर आते हैं तो ये आम आदमी पार्टी के लिए बहुत बड़ी कह सकते हैं कि बड़ी खबर होगी कि उनकी पार्टी जो अभी से एक माहौल बना रही है। आप देखिए मनीष सिसोदिया हर विधानसभा में जा रहे हैं, लगातार लोगों से मुलाकात कर रहे हैं और एक माहौल आम आदमी पार्टी के पक्ष में बनाने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे में अगर arvind kejriwal जेल से बाहर आते हैं तो ये आम आदमी पार्टी के लिए रणनीति बनाने के लिहाज से बहुत बेहतर होने वाला है, क्योंकि अगर arvind kejriwal बाहर होंगे तो एक कह सकते हैं सकारात्मक जो कह सकते हैं पार्टी के अंदर एक माहौल है वो बनता हुआ नजर आएगा।
जी बिल्कुल, तो अब ऐसे में arvind kejriwal की रिहाई काफी ज्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंस रखती है दिल्ली की राजनीति में, क्योंकि आम आदमी पार्टी जिस तरह से लोकसभा चुनाव में पिछड़ती हुई नजर आई, तो भारतीय जनता पार्टी तमाम वो हथकंडे अपनाती हुई नजर आ रही है जिससे आम आदमी पार्टी विधानसभा चुनाव में भी कहीं ना कहीं पिछड़ती हुई नजर आए। अगला सवाल यहाँ पर दिनेश से लेना चाहेंगे। दिनेश, किस तरीके से स्थिति को देखते हैं? यहाँ पर प्रेसिडेंट को लेटर लिख दिया जाता है भारतीय जनता पार्टी जनता पार्टी के नेताओं द्वारा और आम आदमी पार्टी पर लगातार ईडी सीबीआई शिकंजा कसती हुई नजर आई है, तो क्या वाकई आने वाले समय में यहाँ पर BJP नेताओं पर संज्ञान लेते हुए राष्ट्रपति नजर आएंगी और आम आदमी पार्टी को दिल्ली की राजनीति में एक बड़ा झटका लगता नजर आएगा?
देखिए, अभी ये पत्र लिखा गया है राष्ट्रपति महोदया को और जिस तरीके से एक्शन लेने की यहाँ पर मांग भारतीय जनता पार्टी के द्वारा की गई है, क्योंकि विपक्षी दल सबसे बड़ी संख्या बल में वही है इस वक्त दिल्ली विधानसभा में। लेकिन अभी arvind kejriwal की सरकार पर मुझे नहीं लगता कोई खतरा मंडराता हुआ नजर आएगा, क्योंकि पूर्ण बहुमत की सरकार उनके पास है। बासठ विधायक दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में जीत करके आए थे और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को भी अंदेशा है कि सरकार को कोई किसी प्रकार का खतरा नहीं है। हालांकि पिछले दिनों जब मनीष सिसोदिया की रिहाई हुई थी उस दौरान ये बार-बार मांग की जा रही थी, बार-बार सवाल पूछे जा रहे थे कि क्या अब दिल्ली का मुख्यमंत्री बदलने वाला है। ऐसे में मनीष सिसोदिया ने कहा कि पार्टी जो फैसला लेगी वो मुझे मंजूर है, लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि arvind kejriwal जो है दिल्ली के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दें। तो साफ तौर पर यह संकेत जरूर है कि दिल्ली की सरकार को जेल से ही चलाने का प्लान इस वक्त आम आदमी पार्टी का है। और पिछले दिनों संजय सिंह ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट से जिस तरीके के आदेश जेल मैनुअल के तहत मिले हुए हैं उसमें हर दिन अपनी पार्टी के यहाँ पर मंत्रियों या फिर अधिकारियों से एक घंटे की मुलाकात arvind kejriwal कर सकते हैं और सप्ताह में दो बार मुलाकात वह अपने परिवार के सदस्यों के साथ कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं arvind kejriwal पर यह आरोप लगाए जा रहे हैं कि जो वकील केस लड़ रहे हैं उनका, वो उनसे मुलाकात करते हैं जेल में और जेल में arvind kejriwal दिल्ली सरकार को चलाने के लिए उनको तमाम निर्देश देते हैं। उन वकीलों के माध्यम से उन निर्देश जो है अधिकारियों तक ट्रांसफर किए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है कि यहाँ पर दिल्ली में जिस तरीके से सरकार पिछले करीब यहाँ पर छः महीने होने को आए हैं यहाँ arvind kejriwal की गिरफ्तारी हुए और सुचारू रूप से चलती हुई नजर आ रही है, तो BJP जरूर चाहेगी कि दबाव बनाया जाए आम आदमी पार्टी पर और दबाव बना करके कहीं ना कहीं arvind kejriwal का इस्तीफा लिया जाए, जिससे कि दिल्ली में विधानसभा चुनाव से पहले ही राष्ट्रपति शासन लगता हुआ नजर आए।
जी बिल्कुल, तो अब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी के विधायकों की जो ये मांग रही है द्रौपदी मुर्मू से, तो क्या वाकई इस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू संज्ञान लेते हुए नजर आएंगे और आने वाले समय में किस तरह से दिल्ली की सियासत में उलटफेर होता हुआ नजर आएगा। अगला और आखिरी सवाल यहाँ पर माही से लेना चाहेंगे। माही, किस तरीके से स्थिति को देखती हैं कि arvind kejriwal को लेकर इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता यहाँ पर उतरते हुए नजर आते हैं और अब जिस तरीके से माहौल यहाँ पर देखा जा रहा है लोकसभा चुनाव के बाद आम आदमी पार्टी पर लगातार शिकंजे कसे जा रहे हैं, तो क्या वाकई ये भी एक बड़ी मुश्किल यहाँ पर खड़ी करता हुआ नजर आएगा?
जी बिल्कुल, देखिए आम आदमी पार्टी को जिस तरीके से दरकिनार किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो आम आदमी पार्टी ने खुद को प्रूफ किया है। जैसे सुप्रीम कोर्ट से संजय सिंह को राहत मिली, मनीष सिसोदिया को राहत मिली, के कविता को राहत मिली, तो ऐसे में कहा जा सकता है कि आम आदमी पार्टी जिस तरीके से दावे करते हुए नजर आई है कि ईडी सीबीआई के मामले में पूरी तरीके से निर्दोष है, तो कहीं ना कहीं ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा कहीं ना कहीं ये जानबूझकर इस तरीके की कार्रवाई की जा रही है। और अभी राष्ट्रपति शासन लगाने की बात जिस तरीके से उभरते हुए नजर आ रही है, उससे भी ये कहा जा सकता है कि इसमें भारतीय जनता पार्टी की जो मंशा है दिल्ली की सत्ता पर काबिज होने का है, और यही कारण है कि वो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी को डाउन करने के लिए इस तरीके के हथकंडे अपनाते हुए नजर आ रहे हैं। कि अब भारतीय जनता पार्टी जानबूझकर चुनावी जीत के लिए इस तरीके से राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के माध्यम से दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाकर आम आदमी पार्टी को कहीं ना कहीं सत्ता से बाहर करना चाहती है। और लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली, अगर विधानसभा चुनाव में भी वहां पर इस बार सत्ता में भारतीय जनता पार्टी आ जाती है तो एक रिकॉर्ड कहीं ना कहीं टूटता हुआ नजर आएगा, जो भारतीय जनता पार्टी सालों से कहीं ना कहीं दिल्ली की सत्ता से दूर रही है, एक बार फिर से हो सकता है कि वहां पर कमबैक करती हुई नजर आए। और यही स्ट्रेटेजी भारतीय जनता पार्टी की नजर आती है और कारण भी यही है कि arvind kejriwal इसी मामले में फंसते हुए नजर आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, तब ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि दिल्ली की राजनीति में आगे आम आदमी पार्टी के लिए क्या कुछ यहाँ पर नई मुसीबतें खड़ी होती हुई नजर आएंगी। भारतीय जनता पार्टी क्या जिस तरह से यहाँ पर तमाम शिकंजे कसती हुई आम आदमी पार्टी के खिलाफ नजर आ रही है, तो क्या आने वाले समय में भी कोई बड़ा उलटफेर दिल्ली की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी द्वारा किया जाएगा? इस पर भी नजर हमारी लगातार बनी रहेगी। फिलहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।